हाय एवरीवन, तो आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं बहुत ही important topic, that is basic versus standard mathematics. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में कुछ डाउट चल रहे हैं स्टैंडर्ड एंड basic Mathematics को लेकर। आज उन्हीं डाउट्स को हम लोग इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो बस आप वीडियो में लास्ट तक बन रही है, जिससे आपको basic एंड standard mathematics में जितने भी डिफरेंसेस हैं वो सब क्लियर हो जाए और ये सारे डाउट्स भी आपके क्लियर हो जाए कि आपको standard mathematics लेना है या फिर basic Mathematics लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि स्टूडेंट्स के माइंड में, क्योंकि मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स से मिला हूँ और उनसे मिलने के बाद जो उनके डाउट्स आए हैं उन्हीं को लेकर हमने ये वीडियो बनाई है। तो सबसे पहला डाउट जो बच्चे के माइंड में था वो ये था कि सर मैं standard mathematics लूँ या फिर basic Mathematics लूँ। अब बात करेंगे जो डाउट नंबर टू हमारे सामने आया है, वो डाउट नंबर टू है, अगर मैं इनिशियल स्टेज पर basic Mathematics ले लेता हूं तो क्या मैं बाद में इसे standard में कन्वर्ट कर सकता हूं। और उसके बाद जो हमारा डाउट नंबर थ्री हमारे सामने आया वो आया सिलेबस एंड डिफिकल्टी लेवल को लेकर। बच्चों ने पूछा कि सर ये जो दोनों पेपर आएंगे हमारे स्टैंडर्ड एंड basic के, इन दोनों पेपर्स का क्या सिलेबस डिफरेंस होगा या फिर इनका जो डिफिकल्टी लेवल है वो डिफरेंट होगा। तो आज इसमें इन्हीं तीनों डाउट्स को हम लोग क्लियर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डाउट नंबर वन की, जिसमें स्टूडेंट्स ने हमसे पूछा कि सर मुझे Basic Mathematics लेना चाहिए या फिर standard mathematics लेना चाहिए। तो स्टूडेंट इसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि जिन भी स्टूडेंट्स को इन फ्यूचर ऐसी किसी भी स्ट्रीम में जाना है जहां पर मैथमेटिक्स की नीड होती है, तो आपको फिर standard mathematics के साथ जाना पड़ेगा। क्लियर बात है। जैसे कि आप इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं या फिर कॉमर्स विद मैथमेटिक्स जाना चाहते हैं या ऐसे किसी भी स्ट्रीम में आप जाना चाहते हैं जहां पर इन फ्यूचर आपको मैथमेटिक्स की नीड होगी, तो फिर आपको जाना पड़ेगा standard mathematics के साथ। उसके बाद अगर हम लोग बात करें कि कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो बिल्कुल कंफर्म है कि हमें आफ्टर टेंथ ऐसी स्ट्रीम में जाना है जहां पर हमें मैथमेटिक्स की नीड नहीं होगी, जैसे कि मुझे अकाउंट विदाउट मैथमेटिक्स जाना है, मुझे पीसीबी में जाना है, क्लियर बात है, तो ऐसे स्टूडेंट Basic Mathematics के साथ जा सकते हैं। अब बात करेंगे थर्ड वन टाइप के स्टूडेंट्स की जो डाउटफुल रहते हैं कि हमें किस स्ट्रीम में जाना है। तो स्टूडेंट जो डाउटफुल हैं कि हमें अकाउंट विदाउट मैथमेटिक्स जाना है या अकाउंट विद मैथमेटिक्स जाना है, और we can say हमें किस स्ट्रीम में जाना है वो अभी तक क्लियर नहीं कर पाए हैं, तो ऐसे स्टूडेंट्स को मैं पर्सनली सलाह दूंगा कि आप standard mathematics के साथ जाइए, क्योंकि standard mathematics के साथ आपके पास दोनों ऑप्शन जो है वो ओपन रहेंगे। ये था स्टूडेंट्स का डाउट नंबर वन।
अभी हम लोग डिस्कस करेंगे डाउट नंबर टू के बारे में, और डाउट नंबर टू यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि डाउट नंबर टू में स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं कि सर अगर हमने इनिशियल स्टेज में Basic Mathematics लिया तो क्या हम इसे बाद में standard में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सीबीएसई की तरफ से बेटा बता दूं, ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं है कि आप स्टार्टिंग में Basic Mathematics लें और बाद में इसे standard में कन्वर्ट करें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ ये इशू आता है कि वो इनिशियली Basic Mathematics ले लेते हैं और बाद में उन्हें मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट आने लगता है, जिसकी वजह से वो चाहते हैं कि हमारा जो मैथमेटिक्स है वो basic से standard में कन्वर्ट हो जाए, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता। लेकिन यहाँ पर सीबीएसई ने एक ऑप्शन रखा हुआ है कि अगर आप Basic Mathematics का पेपर क्लियर कर लेते हैं तो आप standard mathematics में कंपार्टमेंट पेपर दे सकते हैं। कंपार्टमेंट अगर आप standard में क्लियर कर लेते हैं तो आगे आप इन फ्यूचर आप मैथमेटिक्स वाली स्ट्रीम्स को जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, मतलब आप इलेवेंथ क्लास में मैथमेटिक्स वाली स्ट्रीम में जा सकते हैं। क्लियर बात है? तो यहाँ पर ये बात बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है कि आप basic to standard directly change नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो आप कंपार्टमेंट दे सकते हैं। उस कंपार्टमेंट की भी बेटा एक कंडीशन है कि basic पेपर आपका क्लियर होना चाहिए। Basic पेपर क्लियर होने के बाद ही आप standard mathematics में कंपार्टमेंट दे सकते हैं। तो I think ये वाला डाउट भी आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। तो ये था बच्चों हमारा डाउट नंबर टू। अभी हम लोग बात करेंगे डाउट नंबर थ्री के बारे में। तो डाउट नंबर थ्री जो हमारे सामने आया है वो ये है कि क्या हमारा सिलेबस डिफरेंट होगा? तो इसका आंसर है नहीं बेटा। जो Basic Mathematics है और जो standard mathematics है उन दोनों के सिलेबस में कोई भी डिफरेंस नहीं है, दोनों का सिलेबस सेम है। बात आती है अगर डिफरेंस की तो डिफरेंस होता है डिफिकल्टी लेवल में। यहाँ पर जो Basic Mathematics है उसका जो डिफिकल्टी लेवल होता है वो थोड़ा कम होता है, मतलब वहां पर जो पेपर आता है वो थोड़ा इजी आता है एज कंपेयर टू standard. अब बात आती है कि इजी आता है तो इजी का कोई पैरामीटर भी तो होगा ना भाई, कुछ पैरामीटर होंगे जिससे हम ये आइडेंटिफाई करें कि कितना इजी आएगा, कितना पोर्शन इजी आएगा। तो उसके लिए हम लोग अभी डिस्कस करेंगे एक टेबल के थ्रू, जिसमें हम आपको बताएंगे कि जो डिफिकल्टी लेवल है वो basic एंड standard में क्या रहने वाला है। क्लियर बात है? तो चलते हैं उस टेबल की तरफ। स्टूडेंट चलते हैं अपने डाउट नंबर थ्री की तरफ, जिसमें हम लोग बात करेंगे difficulty level of the basic and standard mathematics के बारे में। तो स्टूडेंट अगर आप लोग basic एंड standard mathematics का जो डिफिकल्टी लेवल है उसको आप कंपेयर करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बात करनी पड़ेगी इस टेबल के बारे में, जो कि आपको सीबीएसई की तरफ से प्रोवाइड की गई है, जिसमें आप लोगों को देखो बताया गया है कि standard basic mathematics के जो भी हमारे पास डिफिकल्टी लेवल है और we can say जो वेटेज है क्वेश्चंस के, उनके बारे में बताया गया है। तो स्टूडेंट यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर हमने क्वेश्चन टाइप लिखे हुए हैं, यहाँ पर हमने standard एंड यहाँ पर हमने basic mathematics के जो वेटेज है वो लिखे हुए हैं। अभी एक एक करके अच्छे से समझते हैं हम लोग। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन टाइप की, जिसमें सबसे पहले हम लोग के पास आते हैं remembering fact, terms and concept based questions. तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चंस होते हैं जिनको आप लोग बोलते हो कि भाई वेरी इजी क्वेश्चंस, तो ये जो इजी क्वेश्चंस होते हैं हमारे पास, जिसमें आप लोगों के पास जो क्वेश्चंस आने वाले होते हैं वो डायरेक्ट आने वाले होते हैं। क्लियर बात है ना, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आएगा या फिर कोई डायरेक्ट आप लोगों से कोई कॉन्सेप्ट पूछ लिया जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस हमारे पास, अगर मैं standard mathematics की बात करूं तो जो टोटल आपका 80 मार्क्स का पेपर होता है उसमें ऐसे क्वेश्चंस 20 मार्क्स के आएंगे जिसमें आप लोग डायरेक्ट आंसर देंगे। बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चंस यहाँ पर आते हैं। अगर हम लोग बात करें परसेंटेज में तो इनका जो परसेंटेज रहेगा वो 25% रहेगा। क्लियर बात है। तो ये हम लोग बात की है अभी standard mathematics की। अगर हम इसी चीज को देखो, जो ये आपके डायरेक्ट फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं, डायरेक्ट कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ये आपके standard mathematics के बाद अगर आप इसे basic mathematics में देखो तो basic mathematics में इस चीज को इन्होंने इंक्रीज किया है 20 टू 32। क्लियर बात है। तो जो क्वेश्चन यहां पर इजी क्वेश्चन जिनको आप लोग कह सकते हैं, जो 20 मार्क्स के आते हैं आपके standard maths में, वही आपके 32 मार्क्स के आते हैं आपके basic mathematics में। और अगर मैं इनका परसेंटेज की बात करूं तो 40% पेपर आप लोगों का इजी कैटेगरी में आता है, जिसमें डायरेक्ट क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट, तो यहां पर अगर हम लोग बात करें अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट की तो 23 मार्क्स का पेपर आता है आपका standard में, जिसको इंक्रीज कर दिया गया है 28 मार्क्स इन basic mathematics. अब यहां पर जो अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट वाले जो क्वेश्चंस आते हैं, इसमें जो होता है स्टूडेंट की एबिलिटी चेक की जाती है कि वो कोई डिसीजन ले पा रहा है किसी स्टेटमेंट को लेकर या फिर नहीं। क्लियर बात है। जैसे कि आप लोग, मैं एक एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूं, आप लोगों को एक चैप्टर आएगा स्टैटिस्टिक्स, जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं मीन, मोड एंड मीडियन को लेकर। तो वहां पर क्या होता है कि जो आपका मीन फाइंड आउट करने वाले जो आपके पास टू टू थ्री मेथड्स आप लोगों के पास हैं, आपको वहां पर कई बार क्वेश्चन में लिखा होता है कि find the mean by using an appropriate method. अब यहां पर अप्रोप्रिएट में मतलब क्या हो गया कि आपके ऊपर छोड़ दिया गया कि आपको किस मेथड को वहां पर यूज करना है। तो वो देखना चाहते हैं कि आप, आप अपनी जो अंडरस्टैंडिंग है उसको वहां पर परफॉर्म कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं। तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं आपके अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट में, जो कि यहाँ पर इंक्रीज कर दिया गया है basic में 23, 28 मार्क्स में, जो कि 29% में था, अब वो 35% में आता है Basic Mathematics में। जैसे जैसे यहाँ पर डिफिकल्टी लेवल बढ़ेगा, यहाँ पर आपके standard वाले जो क्वेश्चंस हैं वो इंक्रीज होते चले जाएंगे और आपके जो basic वाले क्वेश्चंस हैं वो डिक्रीज होते चले जाएंगे। अगर हम लोग बात करें एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस की, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं बच्चों जिसमें आप लोग किसी कॉन्सेप्ट को कहीं पर यूटिलाइज करते हैं, रियल लाइफ में उसे यूटिलाइज करते हैं। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स होती है ये हमारी standard mathematics में आएंगी बच्चों 19 मार्क्स की, जो आपकी डिक्रीज हो जाएंगी Basic Mathematics में, क्योंकि यहाँ पे डिफिकल्टी लेवल बढ़ा है तो basic में आपके क्वेश्चंस कम हो गए, standard में आपके क्वेश्चन ज्यादा रहेंगे। अगर मैं परसेंटेज की बात करूं तो बच्चों 24% पेपर आपका एप्लीकेशन बेस्ड आएगा, जबकि अगर basic की बात करें तो ओनली 15% पेपर आपका एप्लीकेशन बेस्ड आएगा। इसके बाद लास्ट वन बात करेंगे हम लोग एनालाइजिंग, इवैल्यूएशन एंड कंपाइलिंग। जहां पर अगर हम लोग बात करें तो इनका जो डिफिकल्टी लेवल होता है थोड़ा ज्यादा होता है, ये थोड़े कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है ना। यहाँ पर क्या होता है कि एक नहीं हो सकता है कि दो या दो से ज्यादा कॉन्सेप्ट को आपस में कंबाइन कर दिया गया हो, जिसको आपको एनालाइज करना पड़ेगा अच्छे से, then evaluate करना पड़ेगा। तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं हमारे standard mathematics में आते हैं बच्चों 18 मार्क्स के, जिनको रिड्यूस कर दिया गया है Basic Mathematics में ओनली 8 मार्क्स। तो ये जो डिफिकल्टी लेवल है हमारा यहाँ पर ज्यादा रहता है और वहां पर हमारा कम रहता है, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं वो देखो इन लोगों ने क्या किया हुआ, तो यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं वो थोड़ा सा टफ रहते हैं और वहां पर Basic Mathematics में इजी रहते हैं। क्लियर बात है? तो जो ये मैं यहाँ पर मेन डिफरेंस जो मैं देख पा रहा हूं वो मैं आपके फर्स्ट वन पार्ट में देख पा रहा हूं, remembering fact terms and concept based questions में, जो 20 से सीधा इन्होंने 32 कर दिया और we can say 25% से सीधा 40% कर दिया है, जो कि डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के आते हैं वो 32 मार्क्स के आते हैं। क्लियर बात है? तो स्टूडेंट्स इस टेबल से आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि आपके standard and Basic Mathematics में क्या डिफरेंस होता है। क्लियर बात है? इससे आप लोग इजीली आइडिया लगा सकते हैं कि आपके basic and standard mathematics के पेपर में क्या डिफरेंसेस होते हैं। क्लियर बात है? तो स्टूडेंट्स I hope कि आज के वीडियो से standard and basic mathematics को लेकर जितने भी डाउट्स आपके माइंड में थे वो सभी क्लियर हो गए होंगे। तो स्टूडेंट्स ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही प्रेस करें बेल आइकन, जिससे जैसे ही हम लोग नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करें वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो स्टूडेंट्स आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वन वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।